Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 11th Physics के term 2 के chapter 10 mechanical properties of fluids का एक और बहुत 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 important topic which is the working of hydraulic lift. तो शुरू करते हैं बच्चों। Hydraulic lift जो है उसकी वर्किंग बेस्ड है पास्कल्स लॉ पे। पास्कल्स लॉ ये कहता है कि अगर एक क्लोज्ड चैम्बर हो, बंद चैम्बर हो और उसमें एक आइडियल फ्लूइड हो, आइडियल फ्लूइड की वैसे तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है, बट अभी के लिए आप समझ लो कि आइडियल फ्लूइड का मतलब है जो कंप्रेस ना होता हो। तो एक क्लोज चैम्बर हो जिसमें आइडियल फ्लूइड हो, तो आप उस क्लोज चैम्बर पे आइडियल फ्लूइड पे कहीं पर भी प्रेशर बढ़ाओगे हर जगह बराबर बढ़ जाएगा। ये कहता है पास्कल लॉ। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक पानी वाला बैलून है, पानी वाले बैलून होते हैं ना, कुछ डिफेक्टिव निकलते हैं जिसमें छेद होता है, तो आप पानी तो उसमें भर देते हो क्योंकि पानी भरने का जो टैप है उसका पानी का जो फ्लो है वो ज्यादा रेट से आ रहा है, लेकिन छेद छोटा है तो वो धार ऐसे बहने लगती है। फिर आप उस बैलून को कहीं से भी दबाओ, कहीं से भी धार जो निकल रही है पानी की उसका प्रेशर बढ़ जाता है, कहीं से भी दबाओ, मतलब एक जगह अगर प्रेशर बढ़ाया तो हर जगह बढ़ जाएगा। This is Pascal's law. इस पे बेस्ड है hydraulic lift की वर्किंग। Hydraulic lift क्या है? ये बड़ी बड़ी चीजों को इंडस्ट्री में उठाने के लिए यूज की जाती है। बड़ी बड़ी चीजें, हैवी, जैसे car, aeroplane, ship, heavy boxes, बड़ी बड़ी चीजों को लिफ्ट करने के लिए यूज की जाती है और पास्कल लॉ पे इसकी वर्किंग बेस्ड है। तो पहली बात तो यह है कि its working is based on the Pascal law. Okay, क्या है, क्या है इसकी वर्किंग? बहुत सिंपल है। ये एक क्लोज चैम्बर है, इसमें एक आइडियल लिक्विड है, इनकम्प्रेसिबल। अब आप सोचो कि अगर आइडियल पानी आइडियल लिक्विड ना होता, एक जगह से आप दबाते बैलून को तो पानी दब जाता, दब जाता तो उसका प्रेशर ही ट्रांसमिट ना हो पाता दूसरी जगह। तो आइडियल लिक्विड होना जरूरी है, इनकम्प्रेसिबल मतलब लिक्विड जो है वो होना जरूरी है। तो एक क्लोज चैम्बर है, इसमें एक इनकम्प्रेसिबल लिक्विड है। उस इनकम्प्रेसिबल लिक्विड को हमने एक ओपनिंग से दबाना है। दो ओपनिंग्स होती हैं इसके अंदर, एक पतली ओपनिंग होती है, एक मोटी ओपनिंग होती है। जिस चीज को लिफ्ट करना है उसे मोटी ओपनिंग पे रखना होगा और हमें पतली ओपनिंग पे एक फोर्स लगा के इसे प्रेस करना होगा। वो फोर्स यहां पे सपोज हमने लगाई स्मॉल एफ, और इस पतली वाली ओपनिंग का जो एरिया है इसको हम ले लें स्मॉल ए, और ये मोटी वाली बड़ी वाली ओपनिंग का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है इसको हम ले लें कैपिटल ए। तो जब आपने यहां पर फोर्स लगाई एफ, तो ये दबा यहां से, तो ये यहां से उठेगा। इसको उठाने के लिए यहां पे जो फोर्स है सपोज कैपिटल एफ है। तो पास्कल लॉ ये कहता है कि जितना प्रेशर आपने यहां बढ़ाया उतना ही यहां बढ़ जाएगा। तो आपने यहां कितना प्रेशर बढ़ाया? आपने यहां बढ़ाया pressure F by A, because pressure क्या होता है? प्रेशर होता है फोर्स अपॉन एरिया। यहां कितना प्रेशर आ रहा है? यहां से अगर एफ फोर्स लग रही है तो यहां कितना प्रेशर आ रहा है? इसका एरिया तो कैपिटल ए है ना, यहां कितना प्रेशर आ रहा है? यहां प्रेशर आ रहा है capital F by capital A. तो कार को जो फोर्स उठा रही है वो कैपिटल एफ है, तो वो कैपिटल एफ क्या होगा? वो कैपिटल एफ होगा capital A by small A into small F.
Capital F A by small A into small F. Since ये वाली जो ओपनिंग का एरिया है, हमने इस वाली ओपन एरिया, इस वाली ओपनिंग के एरिया से बहुत ज्यादा रखना है। ये वाला जो ओपनिंग है इससे मैं बहुत ज्यादा अगर इसको रखूं तो ये रेशियो 1 से बहुत बड़ी हो जाएगी, तो ये जो एफ है ये स्मॉल एफ से बहुत बड़ा हो जाएगा, है ना। ये, ये जितना बड़ा होगा, कैपिटल ए स्मॉल ए से जितने टाइम्स बड़ा होगा, अगर ये 10 है ये 1 है तो ये 10 इंटू एफ, तो फोर्स भी 10 गुना बड़ी हो जाएगी। यानी ये वाला एरिया इस एरिया से जितने गुना बड़ा है, ये फोर्स इस फोर्स से उतने गुना बड़ी हो जाएगी। तो अगर आपने यहां 10 न्यूटन की फोर्स लगाई और ये एरिया इससे 10 टाइम्स ज्यादा है तो 100 न्यूटन की फोर्स हो जाएगी। तो आपकी 10 न्यूटन की फोर्स वहां 100 न्यूटन की फोर्स हो गई जो हैवी ऑब्जेक्ट्स को उठा सकेगी, जो आप अदरवाइज नहीं उठा पाते। अगर इसको उठाने के लिए 1000 न्यूटन की फोर्स चाहिए और ये एरिया इससे 10 टाइम्स ज्यादा है तो आप यहां पे सिर्फ 100 न्यूटन की फोर्स लगा दो, वो 1000 न्यूटन की बन जाएगी और वो हैवी ऑब्जेक्ट जो है लिफ्ट हो जाएगा, है ना। तो इस प्रिंसिपल पे ये काम करती है। बट ऐसा जादू कैसे हो रहा है कि यहां पे हमने कम फोर्स लगाई, वहां पे इतनी ज्यादा फोर्स कैसे लग गई? जादू कुछ भी नहीं हो रहा है। यहां पर हमने ये नहीं बोला है कि जितना ये नीचे जाएगा उतना ही वो ऊपर जाएगा ना, ये बहुत ज्यादा नीचे जाएगा तो वो थोड़ा सा ऊपर जाएगा। इस बात में पास्कल लॉ लगाने की कोई जरूरत नहीं है, इसको वॉल्यूम के मेथड से इजीली समझाया जा सकता है। जितना आप इसको दबाओगे, जितना, अ, वॉल्यूम का लिक्विड नीचे जाएगा उतना ही तो वॉल्यूम इधर से ऊपर आएगा। बट क्योंकि इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम है तो इसमें ज्यादा लेंथ तक दबाना पड़ेगा, और इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज्यादा है तो कम लेंथ तक ऊपर आएगा, क्योंकि जितना वॉल्यूम यहां से नीचे जाएगा उतना ही वॉल्यूम ऊपर आएगा। एनर्जी का पूरा का पूरा कंजर्वेशन यहां पर हो रहा है। जितना आपने, आपने मान लो इसको, इसको आपने डी वन डिस्टेंस नीचे धक्का दिया, दिस इज कॉल्ड स्ट्रोक, और ये डी टू डिस्टेंस ऊपर आया, ये तो यहां से आया ना, तो हमें एरो यहां बना देना चाहिए, डी टू डिस्टेंस ये ऊपर आया है ना, तो यहां पर कितना वर्क हुआ, यहां पर वर्क हुआ एफ इंटू डी वन, और यहां कितना वर्क किया इस फोर्स ने, एफ इंटू डी टू। अब क्योंकि हम जानते हैं कि F is much smaller than capital F और ये दोनों प्रोडक्ट बराबर हैं, तो obviously D one is much greater than D two, है ना। ये बहुत ज्यादा नीचे जाएगा तो वो थोड़ा सा ऊपर आएगा। तो ये hydraulic lift की वर्किंग है। इसमें ये एक दो बातें याद रखना, प्लस ये प्रेशर बराबर रखने पे न्यूमेरिकल्स आते हैं, इस पे न्यूमेरिकल्स आते हैं छोटे-छोटे, तो वो आप कर लेना। यहां पे मैं सिर्फ आपकी वर्किंग डिस्कस करने आया था, न्यूमेरिकल्स के लिए अलग से वीडियो है। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।